ये कुछ ऐसा लगने वाला है हमारा वाइजर आगे से। हमारी फर्स्ट apache रहने वाली है, मतलब कि यूट्यूब पे कोई भी ऐसी video नहीं डली जिस apache में ये वाइजर इंस्टॉल हुआ हो। और इसको निकाल कर आपको दिखाऊं तो हमारी बाइक कुछ ऐसी लगती है। तो ये वाइजर हमारी बाइक को कंप्लीट लुक एक दे रहा है फ्रंट से। Hi guys and welcome back to my YouTube channel. So guys, इस video में इंस्टॉल करेंगे अपनी बाइक में एक वाइजर। वाइजर कौन सा रहने वाला है वो आपको video में आगे दिख ही जाएगा। और वाइज़र जो है मैं Universal Visor install करने वाला हूँ, जो कि आप किसी भी बाइक में लगा सकते हैं, जैसे कि एन एस वन सिक्सटी हो गई, एन एस टू हंड्रेड हो गई और हमारी एफ जेड हो गई। तो इन सभी बाइक में जो है आप वो वाइज़र लगा सकते हो। वो Universal Visor है और मैं जो है अपनी बाइक में लगाने वाला हूँ। और वो कैसे लगाऊंगा आपको video में दिख ही जाएगा, और वाइज़र कौन सा रहने वाला है वो भी आपको video में आगे पता चल ही जाएगा। तो बने रहिए video में और देखते रहिए video को एंड तक। तो चलिए। सो गाइस, वाइज़र रहने वाला है हमारा ये, यहाँ पर लिखा है जे बी रेसिंग, और ये मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया है। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं स्कूटी वाइज़र ग्लोसी ब्लैक। तो आप इसको स्कूटी पे भी लगा सकते हो, जैसे कि हमारी यामाहा की स्कूटी हो गई और होंडा डियो हो गई, और भी कई तरह की और भी कई तरह की स्कूटीज़ हैं जिनमें आप ये वाइज़र लगा सकते हो। डबल हमको यहाँ पर पैकिंग मिलती है, इसके अंदर बबल रैप में मिलता है हमको ये प्रोडक्ट। तो बबल रैप भी मैं हटा लेता हूँ, वैसे तो ये बॉक्स में आया था। और ये वाइज़र मैं यहाँ पर लगाने वाला हूँ कुछ ऐसे, अभी आपको एक बार दूर से दिखाता हूँ। ये कुछ ऐसा लगने वाला है हमारा वाइज़र आगे से। हमारी फर्स्ट apache रहने वाली है, मतलब कि यूट्यूब पे कोई भी ऐसी video नहीं डली जिस apache में ये वाइज़र इंस्टॉल हुआ हो। अगर आपके पास भी Apache R T R one sixty four भी है, बी एस फोर मॉडल, जिसमें ये वाली हेडलाइट आती है। बी एस सिक्स का मुझे कोई आइडिया नहीं है वो उसमें लग सकता है या नहीं, वैसे लग सकता है क्योंकि ये Universal Visor है। इसके लिए आपको अलग से क्लैंप बनवाने पड़ेंगे, जो कि मैंने बनवा लिए थे पहले से ही। और फ्रंट से कुछ लुक ऐसी आएगी जैसे कि आप देख सकते हैं। थोड़ी यहाँ से बाइक ऊंची सी हो गई, ऐसा लग रहा है कि जैसे हमने इसके शॉकर उठा दिए हों, और बाइक थोड़ी ऊपर हो गई फ्रंट से देखने में। और इसको निकाल कर आपको दिखाऊं तो हमारी बाइक कुछ ऐसी लगती है। तो ये वाइज़र हमारी बाइक को कंप्लीट लुक एक दे रहा है फ्रंट से। इस वाइज़र के लिए मैंने यहाँ पर क्लैंप्स भी बनाए हुए हैं दो, कुछ इस तरह के। और ये हमारा लेफ्ट साइड वाला क्लैंप, यहाँ पर मैंने एल से निशान दिया हुआ है इसमें। और ये है हमारा राइट साइड वाला क्लैंप, जैसे कि आप देख सकते हैं आर मतलब कि राइट साइड। ये क्लैंप हमारे कुछ यहाँ पर ऐसे लगने वाले हैं। इसमें apache बी एस फोर में हमको यहाँ पर थोड़ा सा एक गैप मिलता है, यहाँ पर एक नीचे की तरफ। तो ये पत्ती जो है ना ऐसे चल जाती है अंदर की तरफ। यहाँ पर हमको एक स्क्रू मिला है नीचे और एक स्क्रू यहाँ पर है। तो ये दो स्क्रू खोलेंगे तो ये कवर बाहर आ जाएगा। उसके बाद से जो है हमको ये मीटर के बोल्ट खोलने पड़ेंगे, इसके अंदर तीन बोल्ट होते हैं। वो निकालने के बाद हमारी पत्ती अंदर चल जाएगी। और पत्ती के साथ जो है मेरे को दो स्क्रू भी लेने पड़े, जो कि मैं ये लेने वाला हूँ। इसके साथ मैं दो वाशर भी लगाऊंगा और इनकी बात हम बाद में करेंगे, इनका क्या काम रहने वाला है। ये एक छोटी सी डबल टेप है, तो इसकी भी बात मैं आपको बाद में बता दूंगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये करने वाला हूँ कि ये दो स्क्रू खोलने वाला हूँ, और खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि हम ये क्लैंप कैसे इंस्टॉल करेंगे इसमें।
कुछ ऐसे जो है हमारा ये कवर निकल जाएगा। और एक कवर निकलने के बाद हमको ये तीन बोल्ट्स खोलने पड़ेंगे, एक ये लगा है, एक ये और तीसरा ये। और ये तीन बोल्ट्स निकालने के बाद हमारा मीटर कुछ ऐसे बाहर आ जाएगा। और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये दो होल बने हुए हैं, एक ये बना हुआ है और एक इस साइड है ये वाला। तो इसमें हमारा क्लैम्प कुछ ऐसे जाएगा, आप देख सकते हैं ये बाहर से होते हुए हमको यहाँ पर स्क्रू लगाना पड़ेगा एक अंदर की तरफ से, और वो टाइट हो जाएगा और वो शो भी नहीं होगा। ये होल इसमें पहले से इसलिए दिए गए हैं क्योंकि इसमें एक डिफ़ॉल्ट वाइज़र आता है इसका, जो हमको कंपनी देती है एसेसरी के तौर पर। और अब मैं लगाने वाला हूँ यहाँ पर एक स्क्रू, जिससे कि हमारा एक क्लैंप टिक जाएगा। और एक क्लैंप हमारा यहाँ पर लग गया, अच्छी तरीके से टाइट हो गया। और अब मैं दूसरा क्लैंप भी लगा लेता हूँ अपना ये वाला। और अपने दोनों क्लैंप्स यहाँ पर लग चुके हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये हमारा राइट साइड वाला क्लैंप हो गया और ये लेफ्ट साइड वाला क्लैंप हो गया। और इनमें हमको इतना ही काम करना था, बाकी आप इसको वाइज़र को वापस से लगा सकते हो। और कवर वगैरह जो भी हम लगाते हैं सब इसमें वापस से वैसे ही लग जाएगा। हमारा सिर्फ काम मीटर का यही खोलना था कि हमको सिर्फ ये क्लैंप की पत्तियाँ यहाँ से निकालनी थी और जिससे कि हम इसको टाइट कर सकें। अब मैं इसका वापस से कवर लगा लेता हूँ और ये बोल्ट्स जो हैं लगा लेता हूँ वापस से। अब हम वाइज़र लगाने वाले हैं। वाइज़र में भी मैंने यहाँ पर होल्स बनाए हुए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। एक होल यहाँ पर है और हमारा दूसरा होल यहाँ पर है। सो गाइस, क्लैंप लगने के बाद तो प्रोसेस बहुत ही सिंपल रहने वाला है। यहाँ पर तो हमने दो होल कर ही रखे हैं, एक यहाँ पर है और दूसरा यहाँ पर है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया। बाकी अब मैं स्क्रू लगा लेता हूँ और स्क्रू लगाने के बाद जो है आपका सारा सिस्टम समझाता हूँ कि ये वाइज़र मैं कैसे इंस्टॉल करता हूँ। और अब हमें इन दो स्क्रूज़ की ज़रूरत पड़ेगी और इन दो पत्ती की, जो कि हमारी वाइज़र के अंदर की साइड से ऐसे लगेगी, कुछ इस तरीके से जो है हमारी ये पत्ती लगेगी वाइज़र के अंदर। कुछ इस जगह से जो है हम इसको बाहर से स्क्रू लगा देंगे। और गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा वाइज़र यहाँ पर लग चुका है और लगने के बाद हमारी बाइक में कुछ ऐसा लग रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं। बाइक जो है ना अब आगे से काफ़ी एजाइल लग रही है। यहाँ से भी आपको एक बार दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं मीटर की साइड में जो है ना इतना स्पेस है कि ये वाइज़र हमारा मीटर के साथ टच नहीं हो रहा है, जिससे कि वाइब्रेशन क्रिएट ना हो। तो यहाँ से देखने पे हमको कुछ ऐसा लगता है, इधर से आप देख सकते हैं, देखने पे हमको जो है कुछ ऐसा लग रहा है। और यहाँ पर जो है मैंने वो पत्ती लगा दी थी, जो जिसको हम क्लिप भी कह सकते हैं। क्लिप जो है मैंने एक अंदर लगाया है, एक यहाँ पर लगाया है और दूसरा हमारा यहाँ पर लगा हुआ है। हमने यहाँ पर एक स्क्रू लगाया है, दूसरा स्क्रू जो है इस तरफ है। बाकी इस साइड जो है ना मैंने एक छोटी सी डबल टेप लगाई थी, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया भी था। वो पीस जो है ना बहुत छोटा सा था, तो मैंने यहाँ पर नंबर प्लेट के यहाँ पर लगा दिया, जिससे कि हमारा वाइज़र थोड़ा टच तो हो रहा है नंबर प्लेट के साथ, पर उससे जो है वाइब्रेशन नहीं आएगी और ये वाइज़र जो है हमारा हिलेगा नहीं। पहले यहाँ पर सीधा मीटर दिखाई देता था हमारा, पर अब ऐसा नहीं है, मीटर जो है हाइड हो चुका है और बाइक को जो है फ्रंट से अलग ही लुक मिल रही है। तो साइड से आप देख सकते हैं, साइड से हमारी बाइक कुछ ऐसी लग रही है अब।
सो गाइस एक बार जो है कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये वाइजर अपनी बाइक में कैसा लग रहा है। सो गाइस आई होप आपको ये video अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी और video में, तब तक के लिए बाय बाय।